बस लगे रहना है, हार नहीं माननी। लेकिन जब फिर थर्ड में आया तो फिर मेरे अच्छी सीजी बनी है थर्ड में, तो उसके बाद अंदर से ही मोटिवेशन जाग गया कि हाँ मैं कर सकता हूँ।
भाई मैं तो देखो जन्म दी हूँ, पाली पोसी हूँ और अठा तक ल्याण को मैडम को ही हाथ है और भाई दूसरी माँ है।
वो बड़ा कठिनाई से अठा तक पहुँचे है और मैं मैडम को भी लाख लाख शुक्र मनाऊँ।
भाई मैं ठीक ठाक लाग रहा, मजदूरी करके टाइम पास कर रहे हैं, अगला ने पढ़ा रहे हैं।
जे बच्चे के पिचानवे परसेंट नंबर आऊँगा बिन एक लाख रुपया दिया जाएगा। घोषणा आप पूरा स्टाफ मिलके करी है ना, यो मुकेश टारगेट ने तोड़ेगो। और मैं परीक्षा के अक्सर भाग के खूब चिल्लाई कि देखो मेरे बेटे के, अपने बच्चे के इतने नंबर आ गए।
FLIQI प्रस्तुत करता है Jhalko Jhunjhunu शो।
सगले दर्शकों राम राम, स्वागत है थारो Jhalko Jhunjhunu का वहाँ। मेरो नाम है आदर्श और आज आप पूछे हाँ बीड़ती चंद को कुओ जो कि मंड्रेला रोड पर पड़ा है, बीके सारे एक मोहल्लो है जो कि अपना वार्ड नंबर चौवन के अंदर पड़ा है। अड़े एक छात्र जी को नाम मुकेश है जो कि बहुत नीचों शुरू करके आज आईआईटी जम्मू के अंदर पढ़ रहे है। बीके जीवन पूरो कठिनाइयों भरेड़ो है और आज आईआईटी जम्मू में सेकंड ईयर को छात्र वो है। तो बीको जो पूरो टाइम हो, जो शुरू पहली क्लास से लेके अब तक को जो सफ़र रहे है, इसके बारे में आज आप अभी जानकारी ले और कोशिश करांगा कि यूँ थे भी इंस्पायर हो और आपने झुंझुनू का और बच्चा काल क्यों न क्यों को करेंगे, बाको नाम रोशन हो और झुंझुनू को भी नाम रोशन हो। तो थारो जो सफ़र रहे हो झुंझुनू आईआईटी तक को, इस सफ़र के बारे में शुरुआत तो आप बातचीत कर सकते तो शुरू शुरुआत कड़े हुई थारी जो पढ़ाई हुई भी की शुरुआत कड़े हुई?
शुरुआत मेरी मैंने यानी वन से एट तक करी थी यहाँ पे हमारे मोहल्ले के पास में स्कूल है अंबेडकर उच्च प्राथमिक विद्यालय, उससे।
हम्म, हम्म।
उसके बाद नाइन्थ में मैं गया था सरकारी स्कूल में, जेपी जानू शहीद खंड।
एट्थ तक अड़े पढ़िया जी टाइम के तरीके की कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था, क्योंकि थे भी बता रहे आज यहाँ बट्टम भी काम करे थे भी टाइम पीरियड में ही करे।
हाँ, तो उस यानी पहले यह था कि मैं मम्मी पापा के साथ वहाँ पे रहता था पंजाब में।
हम्म,
वहाँ पे मम्मी पापा भट्टे पे काम करते थे, तो छोटा था मैं।
हम्म,
तो अब शुरू में कोई भी हो यानी बच्चा अपने मम्मी पापा के बगैर रह नहीं सकता था, तो मैं भी ऐसा ही था।
हम्म,
लेकिन मेरा बड़ा भाई था, वो मेरी नानी के पास रहता है, रहता था, वो भी यहीं के हैं झुंझुनू के। तो फिर धीरे धीरे जैसे मेरी एज बढ़ती गई तो फिर मम्मी ने मुझे एक दो साल यहाँ पे छोड़ा। तो पहले क्लास में तो यह था कि मैं पढ़ यानी क्लास करता था, लेकिन जब मम्मी पापा आते थे फिर यहाँ से वापस जाते थे तो <laughs> काफ़ी रोता था।
हम्म,
तो फिर एक दो बारी तो मतलब उनके साथ चला भी गया मैं, लेकिन बाद में फिर धीरे धीरे पढ़ने लगा।
हम्म,
अब उस टाइम पे सब कुछ इंग्लिश में था और मेरा वन से ट्वेल्थ तक सारा हिंदी में था। तो वो ऑब्जर्व मैं नहीं कर पा रहा था इंग्लिश और फील भी नहीं आ रहा था।
हम्म।
तो मुझे ऐसा लग रहा था कि पूरा फोर्थ ईयर मेरा बी टेक हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, ऐसा फील।
और, और क्लास भी ऑनलाइन ही जी के कारण ज़्यादा दिक्कत आ रही होगी।
हाँ, क्लास भी ऑनलाइन थी तो मेरा किसी से मतलब इंटरेक्शन हुआ ही नहीं। फिर जब हमारा थर्ड सेम हुआ तब हमें कॉलेज बुलाया, तब जाके मेरा इंटरेक्शन हुआ है।
तो अब कॉलेज में कितना सेमेस्टर कॉलेज में बिता दिया थे?
अभी मेरा फोर्थ सेमेस्टर चल रहा है। अब थर्ड वेव आई थी इसलिए फोर्थ भी हमारा ऑनलाइन ही हो रहा है।
हम्म।
हमारा ओनली एक सेमेस्टर ही ऑफलाइन हुआ है, तो उसमें भी काफ़ी प्रॉब्लम हुई और फिर बच्चों से मेल मिलाप नहीं था मेरा, तो कुछ प्रॉब्लम होती थी तो किसी से पूछ नहीं पाता था और सब कुछ इंग्लिश में था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसे इतने सरकमस्टेंस ऐसे बन गए कि मेरे यानी फर्स्ट और सेकंड सेम में बैक भी लगी है। लेकिन जब फिर थर्ड में आया तो फिर मेरे अच्छी सीजी बनी है थर्ड में, तो उसके बाद अंदर से ही मोटिवेशन जाग गया कि हाँ मैं कर सकता हूँ।
बैक वगैरह लागी जब एक बार तो डिमोटिवेशन आया होगा, वहाँ भी क्या निकला?
हाँ, डीमोटिवेट में हुआ था फिर, यानी एक बार तो मैंने मैम को भी बोल दिया था कि मैं छोड़ने वाला हूँ, मैं नहीं कर रहा, मैं कुछ और कर लूँगा यहाँ से।
हम्म। हम्म।
तो फिर मैम ने मुझे समझाया, मोटिवेट किया वापस, तो फिर मैं मतलब लगा रहा। तो अभी ठीक है, <laughs> अभी कर रहा हूँ, चल रहा है अभी।
आईआईटी की जो थारी काउंसलिंग ही वा किकनु करवाई?
यानी काउंसलिंग भी मेरी मैम ने ही करवाई थी। यानी मैम के रिलेशन में एक लड़का था हिमांशु बाबल, उन्हीं के रिलेशन में था वो, मतलब बीटेक करे हुए हैं, तो उनको इस हाँ आईआईटी से करे हुए हैं, तो उनको इस चीज़ का नॉलेज था।
आईआईटी के?
तो फिर मैम ने मेरा इंटरेक्शन उनसे करवाया, तो फिर और मैम की लड़की भी थी साथ में, तो हम सबने ही मिल के फिर वो काउंसलिंग वगैरह करी थी।
कॉलेज में एक आई दिक्कत आई कि थारे इंटरेक्शन वाली एक अलावा और भी दिक्कत थाने फेस करनी पड़ी?
अब दिक्कत ये थी जो मेरे पिताजी की लगी थी तो उस टाइम पे मेडिसिन का भी काफ़ी ज़्यादा खर्चा था और फिर काम भी इतना नहीं, भैया भी ने काम वो स्टार्ट करा था, तो फिर भैया काम पे जाते थे, मम्मी घर पे बूंदी वगैरह बांधने का काम, तो उससे थोड़ा बहुत तो हमने कर लिया था।
हम्म।
लेकिन बाद में फिर मैंने मैम से इस बारे में बात करी तो मैम ने किसी ट्रस्ट से, सुरजीत जी ढाका चलाते हैं वो, शायद वो उनके सदस्य हैं, तो उनसे बात करी।
हम्म।
फिर उन्होंने मेरे थर्ड सेम में sixty five sixty five thousand रुपये की हेल्प करी थी।
बाकी जो फीस ही वा कितनी लागत थारी?
फीस यानी हमारी पर सेमेस्टर लगभग चालीस हज़ार रुपये लग जाती थी, लग जाती है। यानी उसका ये होता है कि बीस हज़ार रुपये तो मेस फीस लगती है और बीस हज़ार रुपये हॉस्टल फीस वगैरह और उसमें मेडिकल का चार्ज वगैरह, जिम खाने का चार्ज वगैरह या जो ट्रैवलिंग का होता है उसका वो सभी उसमें होता है।
हम्म।
तो पर सेमेस्टर चालीस हज़ार रुपये लग जाते हैं। और उसमें ये भी होता है कि मतलब इंस्टीट्यूट फ़ीस लगती है, वो इनकम के बेसिस पे लगती है, लेकिन उसमें एस सी एस टी वालों को छूट होती है।
हम्म।
तो मैं, मेरी एस सी कास्ट है तो उससे ही मुझे वो एक लाख रुपए की छूट मिल गई है।
अब थे सेटिस्फाइड हो एक तरीके देखा जी साहब उधर लाइफ चल रही है अभी।
हाँ, लेकिन अभी भी <laughs> ये क्लियर होगा तब देखते हैं, लेकिन अभी मैं सेटिस्फाइड हूँ, इंजॉय कर रहा हूँ, कॉलेज में पढ़ रहा हूँ, मज़ा आ रहा है।
और जो थारी एज का विद्यार्थी हैं, जो थारों छोटा ही, जो आईआईटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं और कोई चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हैं, बान थे कुछ बोलना चाहो तो?
मैं तो यही कहना चाहूँगा कि बस लगे रहना है, हार नहीं माननी। यानी बीच में ऐसा सभी की लाइफ में होता है कि कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो ही जाती है, तो यदि अपन उसको छोड़ देंगे तो वो फिर छूट जाएगा, लेकिन यदि अपन स्ट्रेट फॉरवर्ड रहे उसकी तरफ, यानी हमारा मेन एम वही रहा तो हम कर सकते हैं, आगे बढ़ते रहना है, यानी भटकना नहीं है, क्योंकि रास्ते बहुत मिलेंगे लेकिन हम जिस रास्ते पे जा रहे हैं हमें उसी पे चलना है।
और छोटो भाई इतनी मेहनत करके आज आईआईटी जम्मू के अंदर पढ़ रहे हो, थान के शौक लाग रहे हो?
अच्छा लग रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। काफ़ी मतलब मुश्किलों के बाद ये मुकाम उसको हासिल हुआ है। मेरा तो यही कहना है कि जिसको जिस चीज़ में इंटरेस्ट है ना उसको छोड़ना नहीं चाहिए। पढ़ाई में है तो पढ़ाई के पीछे लगो जब तक आपको अपना मुकाम हासिल ना हो। यही कहना है। बाकी अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है कि छोटा भाई मतलब गांव गली मोहल्ले का काफ़ी नाम रोशन हुआ है। जब इसका दसवीं में भी नंबर आया था तब मतलब यहाँ पे रैली निकली थी स्कूल से घर तक डीजे के साथ में, तो मतलब काफ़ी तारीफ़ें मिल रही थी सभी को, घर वालों को सभी। जिस दिन इसका दसवीं में नंबर आया था अच्छा, तब पूरे दिन बधाइयों से मतलब मैसेज कॉल फैमिली के रिलेटिव्स के सभी के आ रहे थे, तो किसको अच्छा नहीं लगता।
थारो बच्चों इतनी कठिनाइयों निकल के आज एक थारो नाम रोशन कर्यो पर थान की शौक लाग रहो है, के कहना था?
बढ़िया लाग रहा है, एकदम से बहुत बढ़िया लाग रहा है और तब होशियार है और बढ़िया पढ़ाई लिखाई कर रहे है और कहने की भी जरूरत को नहीं पड़ रही तो। और मैं बचपन से ही को नहीं किया मत से पढ़ा लिखी को अपने आप ही कर रहे है और मन कोई चिंता नहीं अब तो एक करने की तो। और भाई मैं तो देखो जन्म दी हूँ, पाली पोसी हूँ और अठान तक कल्याण को मैडम को ही हाथ है और भाई दूसरी माँ है और बाकी वजह से ही अठान तक पहुँचे है और वे बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है।
पहली जब पढ़ा करतो जब थाने उम्मीद ही कि काल ना आगे जाके तो नाम रोशन करेगो।
हाँ, जद मैं बट्ठा पर रहता है, जद मारे साथ ही रहतो होयो तो जद फेरी को दिमाग तो शुरू से ही बहुत तेज हो, तो फिर सब मान बट्ठा पर बट्ठा को मालिक वो भी न ले जाकर कुछ ताश वगैरह कुछ भी हो तो गेम गाम खिलवातो तो यो सब ने बड़ा बड़ा ने भी हरा देतो। तो फिर माने सब बड़े मालिक और सब यहाँ बोलता कि इन्होंने थे पढ़ाओ, एक दिमाग बहुत है तो आगे जाकर ना यो बना को कुछ बोला इन पढ़ाओ।
मुकेश ने पढ़ाने में जो सबसे ज़्यादा थारे कठिनाई साबित हुई भी के बारे में बताओ थोड़ा।
मतलब अब जैसे बताया झाड़ू पोछा को काम भी करता है, मेरी माँ के साथ करवा का आता है, तो मारी है ना बहुत आत्मा बढ़ती ही
तो मैं ना रोता भी हा और अठीने ये रोता हा अठीने मैं रोता हा और बड़ी छाती पर पत्थर धर कर न इन अन छोड़ा हा उरे। तो माँ बाप को कालजो निकला है बेटी बेटा दूर छोड़ जाना। इसलिए बहुत कठिनाई से अठिया तक पहुँचे है और मैं मैडम को भी लाख लाख शुक्र मनाऊँ कि मालिक की दया से और वो एक भगवान को रूप ही है और वहाँ का ज़रिया से अठिया तक पहुँचे है और बड़ो सपोर्ट करे आज तक भी कर रहा है। और बाकी दूसरी माँ या समझ लो भाई है।
अब आपा पूछा मुकेश के पिताजी कन जो कि पीछे जो थे साइट देख सको अड़े मजदूरी को काम करया करें बाहू आपा जानकारी ले कि बागो बच्चों इतनी कठिनाइयाँ पार करके बागो नाम रोशन करियो है आईआईटी जम्मू के अंदर आपको सिलेक्शन लियो तो भी पर बान की शौक लाग रहे।
भाई मैं ठीक ठाक लाग रहा मजदूरी करके टाइम पास कर रहे हैं अगला ने पढ़ा रहे हाँ कारोबार कर कर। और अब हमारी ज़िंदगी सुधर रहा तो भी मैं बहुत फ़ायदो है। भाई मेहनत कर रहा हूँ चार सौ रुपया मजदूरी का ले रहा हूँ। हिसाब से आगे से आगे कारोबार कर रहे हैं। जो टाबरान पर हाँ
आओ फीस वगैरह भरो तो कितनी कठिनाई आई जद बिन पढ़ाता भी टाइम।
आगे धूप आ रही है यहाँ पर साहब जी। वो ठीक ठाक है अभी यहाँ तो।
मुकेश बातचीत हुई जना वो आपकी लाइफ के अंदर मोटिवेशन को सब बड़ो जो कारण हो वो थान बतायो पर थारो के कहना है?
मेरो यो कहना है कि मुकेश ने जितो हो सक्यो भी तो मैं मोटिवेट करियो, मैं मैंने मेरो बेटो समझ के मोटिवेट करियो और उनको इंटेलिजेंसी को मन पतो जब चाल्यो जब मैं क्या करो कि एक स्कूल में घोषणा करी ही कि जब बच्चे के पचानवे परसेंट नंबर आऊँगा बिन एक लाख रुपया दिया जाएगा और जी के नब्बे परसेंट टू पचानवे के बीच में आऊँगा बिन पचास हज़ार रुपया दिया जाएगा।
इको आइडियो कड़ियो मिलो थान?
इको आइडियो एक दिन मैं सुबह सुबह पेपर पढ़ रही ही तो एक देवरोड स्कूल घोषणा करी ही तो या जो ही मैं पढ़ी तो तुरंत मेरे मन में भी विचार आयो कि यह घोषणा आपा भी करा। तो मैं जाके स्टाफ को बात करी कि आपा यहाँ को काम कर सका के, तो स्टाफ बोलो हाँ कर सका। फिर मैं प्रिंसिपल सर बात करी, प्रिंसिपल सर मनीराम जी मंडीवाला मैं बोला मैडम थे तो कोई ऐ कोई स्टूडेंट तैयार करो जो 95 या 90 ऊपर मार्क्स लेके आवे, आपा बिल्कुल या तो खुद अपने सैलरी दे देंगा या आपा कोई भी भामाशाह को दिलवा देंगा, यो काम मेरो है स्टाफ को है, ते तो सिर्फ स्टूडेंट तैयार करो। फिर एक दिन के हो जब मुकेश नाइन्थ क्लास में हो तब मैं नाइन्थ क्लास का बच्चा और नाइन्थ क्लास की क्लास टीचर अमृता मैडम आके बोलिया कि सुनीता जी थारो जो को यो घोषणा आपा पूरे स्टाफ मिलके करी है ना, यो मुकेश टारगेट ने तोड़ेगो। जद फिर नाइन्थ क्लास पास होने के बाद में मैं इनके ऊपर विशेष ध्यान दियो और इन छुट्टियां के महीने ही डेढ़ महीने की छुट्टियां के मारे हमारी एसडीसी की परीक्षा चला करती तो मैं स्टाफ वाला स्कूल में रिहा करता। तो मैं एक मेरी बिटिया को क्लासमेट हो आयुष अग्रवाल बिन बुलायो मैथ्स पढ़ाने के लिए, बिटिया ने खुद एसएसटी और इंग्लिश पढ़ाई और मैं जितो मन थोड़ो बहुत टाइम मिला कर तो भी के मैंने साइंस पढ़ाई। छुट्टियाँ में डेढ़ महीने की छुट्टियाँ में लगभग मैं हमारी तरफ हूँ कोशिश करी है को सिलेबस करवाने को, लेकिन मैं जो टारगेट देता अभी हूँ ज़्यादा यो पढ़ के आतो करा और उन बहुत ज़्यादा सेल्फ स्टडी करी, स्कूल में भी मैं अच्छी मेहनत करवाई। और अक्टूबर के बाद मैं यो बोलो कि मैडम मैं क्लास में कम पढ़ के मैं मेरी सेल्फ स्टडी ज़्यादा करूँगा क्योंकि मेरा सिलेबस छुट्टियाँ में ही थे करवा दियो है, तो यो सेल्फ स्टडी कर तो। और मैं सिर्फ इन्हें क्लास में बुला करके एक्स्ट्रा अंक उन बोर्ड का जो मॉडल पेपर होता वह सोल्व करवाता और हमारा जो सब्जेक्ट टीचर आ वह भी चेक करके और बेका मैथ्स का सर आ मुरली जी धूपिया वह भी चेक वगैरह करके और बेका मार्क्स बताया करता और फिर इनके अच्छो रिजल्ट आयो, इनको 93.6% आया इनके।
जद को रिजल्ट इतना बढ़िया और रिकॉर्ड हो वो तोड़ दियो भी थारी पहली प्रतिक्रिया क्या आई?
इनको रिजल्ट सबसे पहले मैं देखियो, मैं परीक्षा कक्ष में बैठी ही जब इनका 93.6, क्योंकि हम माने यो लाग रही हो कि के पे तो 90 क्रॉस करेगो कौन करेगो, लेकिन इनके जो ही 93.6 में मार्कशीट में का मार्क्स देखा तो मैंने बहुत बड़ी खुशी हुई और मैं परीक्षा कक्ष भाग के खूब चिल्लाई कि देखो मेरे बेटे के अपने बच्चे के इतने नंबर आ गए। और हमने तुरंत हम प्रिंसिपल सर के पास गए और सर से कहा कि सर इसको 50,000 का प्राइज़ आज ही देना है अपने को। तो सर बोले कि बताओ दे देंगे, पैसे कहाँ से आएंगे। तब हमने एक मैडम थी हमारे वहीं बिमला जी कटारिया, उनको कहा कि मैडम कैसे भी हमें पैसे उधार दे दो आप, फिर हम कर लेंगे स्टाफ से लेकर के, लेकिन आप तो एक बार दे दो। तो हमें उसी दिन सेम डे 50,000 रुपये कलेक्टर से उस बच्चे को हमने सम्मानित करवा दिया था।
जी टाइम बच्चा के मन में कही आगे जाके आईआईटी करन की या फिर थारो जो कहनो आईएएस करन की?
मेरा तो ये था कि ये बच्चा अच्छा है पढ़ने में तो ये आईएएस कर, कर लेगा, लेकिन इस बच्चे की इच्छा थी कि मैं आईआईटी करूं। फिर क्या हुआ, इलेवेंथ तो इसने मेरे स्कूल से की, जब जो ही ये ट्वेल्थ में इलेवेंथ में था ये फरवरी में, तो मेरा कॉलेज एजुकेशन में सिलेक्शन हो गया था। तब इसका मेरे पास कॉल आया कि मैडम आपको बहुत बहुत बधाई, लेकिन अब मेरा क्या होगा, अब मेरे को कौन रास्ता बताएगा कि मुझे क्या करना है। तब मैंने इससे पूछा कि बेटा मेरी इच्छा तो तेरे को आईएएस बनाने की है, अब आप बताओ आप क्या बनना चाहते हो। तब इसने ये कहा कि मैडम मैं ये चाह रहा हूँ कि मैं ट्वेल्थ के बाद में आईआईटी की तैयारी करूँ। तब मैंने ये कहा कि आईआईटी की अगर तैयारी करनी है तो ट्वेल्थ के बाद में तो आपके पास एक ही चांस होगा, तो एक चांस में तो आपको तैयारी, आपकी तैयारी नहीं हो सकती। तब बोला आप बताओ क्या करें। तब मैंने मेरे स्कूल के एक सर थे देवकरण जी भूरिया जो फिजिक्स के थे, मैंने उनसे पूछा कि सर इस बच्चे को अपन स्कूल से निकलवा के कहीं किसी कोचिंग में डाल दें तो आपका क्या विचार है। फिर उसको सीकर एंट्रेंस स्कॉलरशिप के लिए टेस्ट दिलाने के लिए लेके गए ताकि फ़ीस कम हो जाए, क्योंकि मेन मुद्दा तो फ़ीस का था कि भाई कोचिंग में लगभग लाख रुपए फ़ीस लगते हैं ट्यूशन फ़ीस, और 60,000 या 80,000 के बीच में उनकी हॉस्टल फ़ीस थी। तो 3-4 कोचिंगों में 4 दिन लगातार गए, सब में टेस्ट दिलवाया, लेकिन 20% से ज़्यादा डिस्काउंट किसी कोचिंग वाले ने नहीं दिया। फिर 5वें दिन मैं सर और मुकेश हम कोचिंग में गए, वहाँ हमारी मुलाकात पीयूष जी सुंडा और राजेश जी डिलन सर से हुई। तो वो हमें देख के बड़े प्रभावित हुए और उन्होंने कहा कि मैडम आप क्या चाहते हो, अपने बच्चों के लिए तो कोचिंग में सभी लोग आते हैं, लेकिन हमने पहली बार देखा है कि स्कूल स्टाफ किसी बच्चे को लेकर के आया है, तो आप जो चाहते हो वो हम पूरा कर देंगे। तब मैंने कहा कि सर हम कोचिंग फ़ीस बिल्कुल नहीं देंगे और हॉस्टल फ़ीस हम चालीस परसेंट पचास परसेंट देंगे। तो वो बिल्कुल राज़ी हो गए और हमने मात्र 45,000 रुपये में इसका वहाँ एडमिशन करवाया। और मुकेश को हमें कुछ भी नहीं देना पड़े अपनी जेब से, ऐसा कुछ किया। और वो फीस भी मैं मेरे मुकेश से नहीं, वो उसने मुकेश ने पूछा था कि मैडम कितने पैसे लगेंगे, मैं कितने लेके जाऊं, तो उस, मैंने उसको यही कहा कि तू कुछ भी मत लेके जा, मैं दे दूंगी अपने आप। वो फीस मैंने दी, लेकिन मुकेश भी इतना स्वाभिमानी था कि उसने कहा कि मैडम पचास हज़ार रुपये आपने जो हमें दिए थे वो मेरे पास पूरे सुरक्षित पड़े हैं, तो मैं ये रिटर्न करूँगा। और दूसरे दिन वो पैंतालीस हज़ार रुपये मुकेश का भाई जो है वो मुझे तुरंत दे के चला गया। लेकिन मेरा ये मानना है कि हमें कभी ये नहीं डरना चाहिए कि बच्चे जो हैं कि अब हमारा खर्चा लग जाएगा, हमें वापस नहीं मिलेंगे। मुझे ये नहीं था कि मुकेश के पास पैसे हैं, फिर भी मैंने उनके पैंतालीस हज़ार रुपये खुद ने मेरी जेब से जमा करवाए, लेकिन मुकेश ने तुरंत वो रिटर्न कर दिए। तो ये है नहीं कि पैसे के हिसाब से किसी बच्चे को हम रख दें, तो बच्चे में भी बड़ा स्वाभिमान होता है।
बच्चे की जो सफलता को श्रेय है वो थे थारे मोटिवेशन ने देना चाहोगा या अभी की मेहनत ने देना चाहोगा?
देखो, मैं बाकी मेहनत ने ज़्यादा देना चाहूँ, मोटिवेट करना तो शिक्षक को काम हुआ है, और मैं शिक्षक होने के नाते मैं बहुत सारे बच्चों को जहाँ तक हो सकता है वो मोटिवेट करती रहती हूँ, लेकिन सब बच्चे मोटिवेट नहीं होते हैं। मुकेश ने इस बात को माना कि जैसे जैसे हमने बताया और उसने उस हमारे अकॉर्डिंग ही अपनी पढ़ाई की और उसने सफलता प्राप्त की।
और जो शिक्षक हैं जो बच्चा ने पढ़ा रहे हैं बाकी लिए क्यों कहना चाहोगा, वहाँ कोई सजेशन वगैरह कुछ देना चाहो तो?
हाँ, शिक्षक का मेन कर्तव्य यही होता है कि वो अपने बच्चों की प्रतिभा को देखे कि उसमें किस क्षेत्र में जाने की प्रतिभा है। ये ज़रूरी नहीं है कि वो पढ़ाई में ही अच्छा कर सकता है, वो किसी भी क्षेत्र में, खेल है या और भी कोई क्षेत्र, खूब सारे क्षेत्र होते हैं जिसमें उस बच्चे की रुचि हो, उस क्षेत्र में ही बच्चे को आगे बढ़ाना चाहिए।
तो आज जो खबर है एक तरीको मोटिवेट करे और जो बच्चा ही बन भी यूँ सीख लेनी चाहिए कि वह आगे जाके अगर यही मेहनत करता रहेगा तो वह भी आपको नाम रोशन कर सकें, झुंझुनू को नाम रोशन कर सकें। थारी नज़र में अगर कोई है कि मोटिवेशनल कहानी हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताओ। Jhalko Jhunjhunu देखता रहो, चैनल ने सब्सक्राइब करो, थारों कोई वीडियो नहीं छूटे। एक लेकिन जो बेल आइकन है बिन दबाओ। जय हिंद, जय झुंझुनू।